हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, कल आप सभी का 16 फरवरी को हिंदी का पेपर है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को टॉपर की कॉपी दिखाएंगे, जिसमें दिखाएंगे कि टॉपर ने किस प्रकार से निबंध लिखा था कि उसको 9 नंबर का निबंध था और पूरे 9 नंबर मिला था। 9 में उसको पूरा 9 नंबर का निबंध में पूरा नंबर मिला था। फ्रेंड्स, यदि आप इस कॉपी को देखते हैं, जैसे वो लिखा है टॉपर उसी प्रकार से लिखते हैं तो टीचर खुश होके आपको आपकी कॉपी पे नंबरों की बारिश करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको टॉपर की कॉपी दिखाते हैं। फ्रेंड्स देखिए, टॉपर की कॉपी है, उसने जनसंख्या पर निबंध लिखा था और देखिए कितना साफ सुथरा किस प्रकार से लिखा है। यदि इसी प्रकार से आप कॉपी लिखते हैं तो आपको टीचर के ऊपर क्या होता है कि आपकी कॉपी का अच्छा प्रभाव पड़ेगा और वो नंबरों की आपकी कॉपी पर बारिश करेगा। देखिए, जनसंख्या और लाभ या हानि है, ठीक है, इस पर निबंध लिखना था। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स कि इस निबंध को आप आज देख लीजिए, इसको रट लीजिए, ठीक है, और कल आपकी बोर्ड के एग्जाम में जनसंख्या पे जरूर निबंध आएगा, ठीक है। देखिए, पहले आप क्या कीजिएगा कि इसका रूपरेखा देखिए। रूपरेखा में पहला भूमिका, प्राचीन स्थिति, वर्तमान स्थिति, देश के लिए बोझ और परिवार के लिए बोझ, उपसंहार। जो रूपरेखा पहले लिखिएगा। यदि इसकी इसको देखता है एग्जाम में, इसी से समझ जाएगा कि आप निबंध कितना साफ सुथरा लिखे होंगे और इसी से उसके दिमाग बहुत अच्छा प्रभाव आपकी कॉपी का पड़ता है और पूरे नंबरों की बारिश करेगा, ठीक है। देखिए, अब भूमिका इसका दिखाते हैं। भूमिका में उन्होंने क्या लिखा था, टॉपर ने क्या लिखा था, लिखा था कि देश की बढ़ती हुई जनसंख्या भयावह समस्या है। भारत ही नहीं बल्कि इस समस्या से पूरा विश्व विनाश की कगार पर पहुंच चुका है। भारत में देश की समृद्धि के लिए किए गए सरकार के सभी निर्णय और श्रेष्ठ कार्यों में गतिरोध उत्पन्न होने का एक प्रमुख कारण जनसंख्या का है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, भूमिका में क्या लिखना है, भूमिका में यही लिखना है कि आप जनसंख्या को दिन पर दिन प्रतिदिन देख रहे हैं कि ये जनसंख्या जो है आपके देश के लिए, पूरे विश्व के लिए खतरा मंडरा रहा है, ठीक है। ये दिन पे दिन प्रत्येक जो सरकार के द्वारा योजनाएं निकाल दी जाती है, सरकार के द्वारा योजना अब सबके प्रति क्या होगा कि जनसंख्या सबसे अधिक से अधिक होगा, तो क्या होगा कि वहाँ पे आपको प्रत्येक लोगों को सरकार के द्वारा योजना जो चलाई जा रही है वो प्राप्त नहीं हो पाएगा। तो इसी के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ये भूमिका इसका देख सकते हैं। और देखिए टॉपर की कॉपी को और दिखाते हैं, जिससे आप पूरा टॉपर की कॉपी देख लीजिए क्या लिखा था। प्राचीन स्थिति के बारे में देख लीजिए। देखिए प्राचीन स्थिति के बारे में, प्राचीन समय में जनसंख्या बहुत कम थी। समाज की समृद्धि, सुरक्षा और सभ्यता के विकास के लिए जनसंख्या वृद्धि अति आवश्यक थी। जनसंख्या वृद्धि प्राचीन समय के लिए उपयोगी थी, लेकिन आज के लिए नहीं। ये कॉपी देख लीजिए कितना साफ सुथरा लिखा है, ठीक है, टॉपर की कॉपी है, देख लीजिए फ्रेंड्स। वर्तमान स्थिति के बारे में, वर्तमान समय में यह स्थिति बदल चुकी है। जनसंख्या वृद्धि अब अभिशाप माना जा रहा है। यह देश के विकास के लिए अभिशाप है। नए आंकड़ों के अनुसार अब यह एक अरब से ऊपर पहुंच चुकी है, ठीक है। और आपको पता होगा कि भारत विश्व में जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा देश है, ठीक है। पहले स्थान पे चीन है, दूसरे स्थान पे कौन है? भारत है। अब देखिए देश के लिए बोझ, अब बोझ के बारे में देखिए कापी देख लीजिए कितना साफ सुथरा है, पढ़ के सुना देते हैं एक बार। देश की जनसंख्या उसकी शक्ति का आधार होती है, परंतु अनियंत्रित गति से इसका बढ़ते जाना निश्चय ही देश के लिए बोझ होता जा रहा है, ठीक है। देखिए अब परिवार के लिए बोझ कितना साफ सुथरा लिखा, कापी बस देखते रहिए। इसी प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में लिखना है फ्रेंड्स, तो आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा, ठीक है। परिवार के लिए बोझ क्या है? जनसंख्या की वृद्धि परिवार के लिए बोझ, ठीक है। जनसंख्या के अनियंत्रित ढंग से बढ़ना समग्र विकास को नष्ट कर डाल-, डालेगा। जनसंख्या के बढ़ने से परिवार का जीवन स्तर गिरता है, जीवन का स्तर गिर जाता है, विकास रुक जाता है। जनसंख्या के बढ़ते जाने से मांग अधिक होती जाती है और उत्पादन में पूर्ति कम होती जाती है, ठीक है, जिसके कारण कीमतें बढ़ती है, यानी महंगाई बढ़ती जाती है। जनसंख्या को बढ़ने से रोकने के लिए शिक्षा उपयोगी है, यानी प्रत्येक व्यक्ति को यदि शिक्षित करते जाएंगे तो क्या होगा कि आपकी जनसंख्या पर नियंत्रण होगा। अब देखिए इसका उपसंहार के बारे में देखिए क्या लिखा है। देखिए टॉपर ने कितना साफ सुथरा लिखा है। भारत में विभिन्न प्रकार के धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं। देश में कुछ धार्मिक पुरुष हिंदुओं की जनसंख्या घटने के डर से परिवार नियोजन का विरोध करते हैं। ईसाई तथा इस्लाम धर्म भी अपने अपने धार्मिक दृष्टिकोण से इसका विरोध करते हैं। ऐसी देश विरोध भावनाओं को राष्ट्र के उत्थान के लिए नष्ट करना नितांत आवश्यक है। जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने में ही देश की भलाई है। देखिए फ्रेंड्स कितना साफ सुथरा, यदि आप एग्जाम में स्पष्ट रूप से साफ सुथरा उत्तर पुस्तिका पर लिखते हैं तो आपको एग्जामिनर खुश होकर नंबरों की बारिश करेगा, ठीक है। ये तो था आपका टॉपर की कॉपी। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।